तो हेलो गाइस, आप देख रहे हैं TECH JUNA YouTube channel. और तो इस वीडियो पर बात करने वाले तीन बड़ी न्यूज़ के बारे में। तो जो AMD है वो अपने दो नए प्रोसेसर लॉन्च करने वाला है। तो ये वाले जो प्रोसेसर्स हैं कोई Zen 3 based नहीं होंगे, Zen 2 पे ही बेस्ड होंगे। और ये वाले प्रोसेसर कोई APU नहीं, ये वाले जो प्रोसेसर्स हैं ये CPU होने वाले हैं। तो इसके बारे में वीडियो में बात करेंगे इन दोनों CPUs के नेम क्या है, इनकी रिलीज डेट, लॉन्च डेट, इसकी जितनी भी चीज़ अभी तक इन CPUs के बारे में पता है उसके बारे में वीडियो में बात करेंगे। बात करेंगे rdna 2 और nvidia Ampere के बारे में कि ये कब तक आपको रिलीज़ होती हुई देख सकते हैं। बात करेंगे B550 motherboard के बारे में जो फाइनल लॉन्च हो चुके हैं और इनके बारे में जितने रूमर्स आ रहे थे वो ट्रू थे, कितनी इनकी प्राइसिंग होने वाली है, तो उसके बाद सब सारी चीज़ों के बारे में वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर दें और आपको अपनी सबसे फेवरेट चीज़ की कसम आप मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करते हैं B550 motherboards के बारे में। तो जो B550 motherboard से फाइनली लॉन्च हो चुके हैं और बात करेंगे कि आपको कब ऑनलाइन और आपको जो आपकी शॉप्स हैं उन पे आपको कब तक अवेलेबल देखने को मिल सकते हैं। तो आपको शायद 16 जून तक ये सारे मदरबोर्ड्स अवेलेबल देखने को मिल जाएंगे अपनी शॉप्स पे और ऑनलाइन वेबसाइट्स पे। तो जितने भी अभी रूमर्स के थ्रू इनके बारे में खबरें आ रही थी उसके बारे में बात करेंगे। जो बताया जा रहा था इनमें PCI Gen 4 का आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा, तो ये वाली जो न्यूज़ है बिल्कुल ट्रू है, आपको PCI Gen 4 का सपोर्ट देखने को मिलता है। और बताया जा रहा था तो इनमें आपको ड्यूरेबल और बेटर VRMs भी देखने को मिलती हैं और काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छी हीटिंग सॉल्यूशन भी इनमें देखने को मिलते हैं और जिसके कारण से जो प्राइसिंग है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होने वाली है मेरे हिसाब से। तो और जो X570 motherboards हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले वीडियो में भी बताया है कि जो X570 motherboards में आपको फ़ैन देखने को मिलता है और जो B550 motherboards में आपको फ़ैन देखने को नहीं मिलने वाला है, जिसके कारण से जो आपका PC होगा काफ़ी ज़्यादा साइलेंट होगा। और बात करते हैं इनकी प्राइसिंग के बारे में, तो उनकी प्राइसिंग के बारे में अभी कोई ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से मैं बताना चाहता हूँ कि आपको कोई भी मदरबोर्ड शायद 8000 रुपये से नीचे देखने को नहीं मिलने वाला है। तो मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ, अगर आपको कुछ और ओपिनियन है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बता सकते हैं। तो बात करते हैं rdna 2, Ryzen 4000 और nvidia Ampere के बारे में कि आपको कब तक रिलीज़ होते हुए देख सकते हैं। तो अभी जितनी भी न्यूज़ है इनके बारे में, उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो ये वाली जो rdna 2 है और ryzen 4000 है, nvidia Ampere GPU जो है वो आपको लगभग सितंबर में देखने को मिल सकते हैं। काफ़ी टाइम से रूमर चल रहा है कि आपको सितंबर में देखने को मिल सकते हैं, अक्टूबर में देखने को मिल सकते हैं, लेकिन अभी ये फाइनल न्यूज़ निकल के सामने आई, आपको शायद सितंबर में ही rdna 2 देखने को मिल जाएगा, यानी कि आपको big navi भी देखने को मिल सकता है। और जो nvidia Ampere GPU है यानी कि RTX 30 series आपको देखने को मिल सकती है, तो ryzen 4000 series भी आपको देखने को मिल सकती है सितंबर में। तो बात करते हैं थर्ड न्यूज़ के बारे में। तो थर्ड न्यूज़ है यह निकल के सामने आ रही है AMD की साइड से। जो AMD है वो अपने दो नए प्रोसेसर लॉन्च कर सकता है। ये वाले प्रोसेसर कोई Zen 3 पे बेस्ड नहीं होने वाले हैं, ये वाले जो प्रोसेसर हैं ये Zen 2 पे ही बेस्ड होंगे और ये वाले प्रोसेसर से कोई APU नहीं है, ये वाले प्रोसेसर आपको CPU ही देखने को मिलते हैं। और ये वाली जो न्यूज़ है ये निकल के सामने आ रही है HXL के ट्वीट के थ्रू। तो आपको दो नए CPU जल्दी ही मार्केट में देखने को मिल सकते हैं। तो पहले CPU का नाम होगा 3750X और दूसरे CPU का नाम होगा 3850X। तो इन CPU के बारे में और ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है।
बस इनके बारे में इतना बताया जा रहा है कि ये वाले जो CPU है आपको 16 ऑफ जून को शायद लॉन्च होते हुए देख सकते हैं और 7 ऑफ जुलाई को आपको ये मार्केट में देखने को मिल सकते हैं और वेबसाइट्स पे देखने को मिल सकते हैं। तो इन CPU के बारे में ज़्यादा अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, जैसे इन्फॉर्मेशन आती है और जितनी भी चीज़ें हैं सारी इस वीडियो में मैंने आपको बता दी है, जितनी भी न्यूज़ हैं इनके बारे में। तो I hope guys आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर दें और आप मेरे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye guys.